नमस्कार दर्शकों, Swadesh News के इस खास कार्यक्रम Sabki BAat में आप सबका स्वागत है। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव है और आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के chief electoral officer Anupam Rajan ji से। anupamrajan जी 93 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, कई महत्वपूर्ण पदों में वो रह चुके हैं। इससे पहले वो जनसंपर्क के आयुक्त थे। यह एक बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है, खास करके इस बार के विधानसभा इलेक्शन। हम देख रहे हैं कि कांग्रेस और बीजेपी दोनों बहुत एक्टिव और एग्रेसिव मोड में है। चुनाव आयोग की तैयारी काफी पहले से शुरू हो जाती है। चलिए हम उनसे बातचीत करेंगे। सर, आपका Swadesh News के इस खास कार्यक्रम Sabki BAat में बहुत बहुत स्वागत है और हम आपको thanks देना चाहेंगे क्योंकि आपका इतना बिजी शेड्यूल है, लेकिन उसमें भी आपने हमारे लिए वक्त निकाला है।
Thank you. Thank you.
देखिए, जैसा सर हम लोग देख रहे हैं कि ये 2023 का विधानसभा इलेक्शंस जो हैं, बहुत लग रहा है कि एक कांटे की टक्कर होगी। खैर, वो तो पॉलिटिकल पार्टी की बात है, कांग्रेस और बीजेपी की। चुनाव आयोग भी अपनी तरफ से बहुत तैयारी करता है, काफ़ी महीने पहले से तैयारी करता है।
हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं। मतलब अब तो चुनाव काफ़ी करीब है, सत्रह तारीख को चुनाव है, बेरली दस दिन से भी कम समय बचा है उसके लिए। तो चुनाव को लेकर के जैसा आपने कहा तैयारी, तो तैयारी लगभग एक साल पहले शुरू होती है और तब से डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं, डिफरेंट टाइमलाइंस हैं जिसके तहत हम लोग काम करते हैं। तो आज की स्थिति में मैं कह सकता हूँ कि चुनाव के लिए हम लोग, मतलब आई इंक्लूड डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, जहाँ एक्चुअल जहाँ पे चीज़ें होती हैं, तो सभी लोग, चाहे वो ईवीएम मशीन्स की उपलब्धता की बात हो, उनकी एफएलसी करानी हो, कमीशनिंग करानी हो, ट्रेनिंग हो, पुलिस पर्सनल की का डिप्लॉयमेंट का प्लान हो, मतदान केंद्रों पे होने वाली व्यवस्था हो, तो जितनी सारी एक्टिविटीज़ हैं, अराउंड 150 एक्टिविटीज़ अगर हम इसको माइक्रो लेवल पे देखते हैं तो, और सबकी अपनी समय सीमा, अपने टाइमलाइंस होते हैं, जिसको हम P minus three hundred, P is the poll day, तो पी माइनस थ्री हंड्रेड से हम लोग काम करना शुरू कर देते हैं। तो आज की स्थिति में चुनाव के लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं।
हमने रिसेंटली काफ़ी महीनों से भी देखा है कि आप लोगों ने बहुत सारे एक्टिविटीज़ किए हैं, चाहे वो यंग वोटर्स को अवेयर करने की बात हो, फर्स्ट टाइम वोटर्स को अवेयर करने की बात हो, या पोलिंग परसेंटेज बढ़ाने की बात हो।
हाँ, लगातार इस पे काम हुआ है। मतलब सबसे बड़ी बात है कि आप वोट तभी डाल पाते हैं जब आपका नाम वोटर लिस्ट में हो, जिसको हम लोग इलेक्टोरल रोल कहते हैं। सामान्य बोलचाल की भाषा में लोग उसको वोटर लिस्ट के नाम से समझते हैं। तो वोटर लिस्ट में खास करके जो हमारा युवा वर्ग है, जो 18 साल के बच्चे हैं, जो अभी 18 साल के होने जा रहे हैं, उनका नाम जुड़े या उनका नाम मतदाता सूची में हो, उसके लिए लगातार प्रयास किए गए। और स्कूल्स में, हायर सेकेंडरी स्कूल्स में, कॉलेजेस में कैंप्स किए गए। कैंप्स के माध्यम से बच्चों को प्रेरित किया गया। हमारे जो बी एल ओज़ हैं वो वहाँ गए, उन्होंने हैंड्स ऑन सेशंस किए, उनको बताया कि कैसे ऑनलाइन आप फॉर्म भर सकते हैं।
तो लोगों के इनरोलमेंट के लिए लगातार काम हुआ और इसमें अच्छी बात यह निकल के आई कि जब हमने फाइनल लिस्ट का प्रकाशन हुआ और आज की स्थिति में जो हमारे मतदाता हैं, तो महिला मतदाताओं की संख्या में और युवा वोटर्स की संख्या में, youth voters and women voters specially, इनकी संख्या में काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी हुई, जो एक अच्छा संकेत है। जहाँ तक वोटर टर्नआउट को बढ़ाने का सवाल है, पिछले विधानसभा चुनाव में जो हमारा वोटिंग वोटिंग परसेंटेज था वो 75.63 परसेंट था। हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं कि इसको और बढ़ाया जाए।
सर, एक क्वेरी जो हर वक्त रहती है लोगों के मन में कि अगर वोटर लिस्ट में नाम नहीं आया या वो पर्ची, चुनाव की पर्ची आपको नहीं मिल पाई समय पे या किसी कारणवश, तो हर एक के मन में ये दुविधा होती है कि हम पोलिंग स्टेशन तक जाएं या ना जाएं, हम पोलिंग अपना वोट दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि सब जो अनिवार्य चीज़ है वो ये है कि आपका नाम उस गांव की वोटर लिस्ट में होना चाहिए, उस मतदान केंद्र की मतदाता सूची में होना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति का नाम वहाँ की उस मतदान केंद्र की मतदाता सूची में है और आपके पास वोटर आईडी कार्ड नहीं है जैसा आपने कहा, या वोटर पर्ची नहीं आई है, तो निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। वोटर आईडी कार्ड नहीं होने के बाद भी करीब बारह बारह प्रकार के अन्य दस्तावेज हैं जिन जिसमें से किसी भी एक को दिखा करके आप वोट कर सकते हैं। वोटर पर्ची सिर्फ एक माध्यम है आपको ये बताने का कि आपके मतदान केंद्र पे आपकी क्रम संख्या क्या है, आपके मतदान केंद्र का क्रमांक क्या है, आपका नाम वगैरह की डिटेल्स होती हैं। कहीं से भी वो आईडी का प्रूफ नहीं है, आपकी आइडेंटिटी एस्टैब्लिश नहीं करता, चूँकि उस पर फोटो भी नहीं होता, और उसके आधार पे आप वोट नहीं कर सकते।
बहुत आपने अच्छी बात बताई है। ऑनलाइन अगर हम वोटिंग की बात करें, ये इस पे बहुत कई बार कई डिस्कशन होता है, क्योंकि आजकल ऑनलाइन का समय है, हर चीज़ ऑनलाइन है, घर बैठे सब होता है। तो वोटिंग क्या ऑनलाइन होगी आगे चल के India में, ऐसा है कुछ, या आप क्या सोचते हैं इस विषय?
देखिए, ऑनलाइन वोटिंग की अपनी अलग चुनौतियां हैं। ये इंश्योर करना ज़रूरी होता है कि मतदाता जब वोट कर रहा है तो एक फ्री एंड फेयर माहौल में वोट कर रहा है। आज के जो मतदान की व्यवस्था है उसमें मतदान केंद्र के अंदर मतदाता जब वोट करने जाता है तो वहाँ पे वो बिल्कुल अकेला होता है और वो फ्री विल से अपने वोटिंग राइट को एक्सरसाइज करता है। ऑनलाइन व्यवस्था में शायद ये एक चुनौती है कि ये कैसे इंश्योर हम कर पाएंगे कि जब व्यक्ति ऑनलाइन मोड में अपना वोट कास्ट कर रहा है तो वो अपने फ्री विल को एक्सरसाइज कर रहा है। इसके अलावा और भी कई सारी चुनौतियां हैं। इस पे विचार भारत निर्वाचन आयोग के स्तर पे चल रहा है। उन लोग तो जो भी जैसा भी निर्णय होगा उसका पालन अक्रॉस द कंट्री किया जाएगा।
इस बार हमने नोटिस किया है कि चुनाव वोटिंग के लिए काफ़ी वोटर्स को फैसिलिटेट किया गया है कि मतलब जो मतदाता है उसको बहुत दूर ना जाना पड़े, पोलिंग स्टेशंस जो हैं बहुत करीब बनाए गए। तो ये भी आपके लिए एक बहुत बड़ा चुनौती रहा होगा कि इतना सुविधा, इसको सुविधाजनक बनाया जाए वोटिंग को।
नहीं, ये करना भी चाहिए। मतदाता को कम से कम दूरी चलनी पड़े। तो जो भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश में है कि मतदाता को दो किलोमीटर से अधिक ट्रैवल नहीं करना पड़े, तो इसको देखते हुए हम लोगों ने कई सारे नए मतदान केंद्र बनाए ताकि मतदाता को मतदान की जो सुविधा है उसको काफ़ी नज़दीक प्राप्त हो, जहां वो आसानी से जा सके। और ख़ास करके जो विमेन वोटर्स हैं तो उनको और फैसिलिटेट करने के लिए प्रेग्नेंट विमेन हैं, लैक्टेटिंग मदर्स हैं, तो दिव्यांग साथी भी हो सकते हैं, हमारे बुज़ुर्ग लोग भी हो सकते हैं, तो वॉलंटियर, व्हील चेयर, तो जिस प्रकार की भी ज़रूरत है अगर उनको उनकी मदद के लिए, तो उन तमाम चीज़ों की व्यवस्था मतदान केंद्र पे की गई है ताकि वोटर को दिक्कत नहीं हो।
सर, थोड़ा सा बात करूंगी आचार संहिता पे। आचार संहिता का उल्लंघन हम पढ़ते रहते हैं, सुनते भी हैं, बहुत सारे कंप्लेन्स आपके पास आते होंगे, सारी पॉलिटिकल पार्टीज आती होंगी, शायद रोज ही आते होंगे कंप्लेन्स लेके। क्या कभी कोई बहुत उस पर सीरियस एक्शन लिया जाता है?
लिया जाता है। आचार संहिता के उल्लंघन की शिकायतें आती हैं, कुछ यहाँ आती हैं, कुछ ज़िले में कलेक्टर्स को मिलती होंगी। जिस स्तर पे शिकायतें आती हैं वहाँ पे कार्रवाई होती है, प्रकरण भी दर्ज किए जाते हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन when ministers के ऊपर भी इसमें प्रकरण वगैरह दर्ज कराए जाते हैं। मैंने पूरे देश में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी महत्वपूर्ण पदों पे बैठे लोगों के विरुद्ध भी आचार संहिता के उल्लंघन के मामले हुए हैं। तो हर शिकायत को आयोग बहुत सीरियसली लेता है, उसको हम लोग एग्जामिन करते हैं। हर शिकायत में तथ्य नहीं होते, बट जिसमें तथ्य पाए जाते हैं जो सही होते हैं उन पर कार्रवाई होती है। न सिर्फ उल्लंघन करने वालों के खिलाफ, इवन आचार संहिता अधिकारियों पे भी लागू होती है। और हमने देखा है कि कई बार अधिकारी भी बदले जाते हैं, लास्ट मोमेंट में बदले जाते हैं, वो चेंज किए जाते हैं।
सर, अभी मैंने पढ़ा, ये बहुत अच्छा आप लोगों ने स्टेप लिया है कि जो 80 ईयर्स से ऊपर हैं और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है, घर बैठे मतलब वो वोट कर सकते हैं। आई थिंक ये बहुत ही एक सराहनीय पहल है।
हाँ, मतलब इस बार जो 80 साल से ज़्यादा के लोग हैं, 80 प्लस, जो हमारे बुज़ुर्ग वृद्ध मतदाता हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, प्लस ऐसे लोग जो दिव्यांग हैं, जो फिज़िकली चैलेंज्ड लोग हैं और जिनकी दिव्यांगता 40% से ज़्यादा है, इन सभी लोगों से हम लोगों ने संपर्क किया और इनसे इनके ऑप्शंस चाहे गए।
इनके पास दोनों विकल्प उपलब्ध हैं, ये चाहें तो मतदान केंद्र तक जा सकते हैं, चाहें तो घर से भी वोटिंग का लाभ ले सकते हैं। काफ़ी बुज़ुर्ग लोग, हम अखबार में पढ़ रहे हैं, आप भी पढ़ रहे होंगे, काफ़ी बुज़ुर्ग लोग, काफ़ी लोग ऐसे जिनकी उम्र सौ साल से भी ज़्यादा है, 104 साल के लोग, 107 साल के लोगों ने भी वोट डाला है घर से। नेचुरली इतनी एज ज़्यादा है तो उनके मोबिलिटी में, चलने में, आने जाने में थोड़ी दिक्कत है, तो इन लोगों ने इस विकल्प का चयन किया था और उसमें हमारी टीम उनके घर जाती है और हम उनसे घर पे मतदान कराते हैं। ये मतदान पोस्टल बैलेट के माध्यम से होता है, ईवीएम के माध्यम से नहीं होता, मशीन के माध्यम से। एक्चुअल जो मतदान का दिन है उसके पहले हम लोग उनसे मतदान करा लेते हैं, पाँच सात दिन पहले। ये काम लगातार चल रहा है कि इसको काफ़ी सराहा है बुज़ुर्ग लोगों ने भी, उनके परिवार के लोगों ने भी, कि यद्यपि हम वो सारी सुविधाएं उनको देते हैं, यदि वो मतदान केंद्र पे आते तो भी, यदि हमारे कोई सीनियर सिटीजन या बुज़ुर्ग मतदाता मतदान केंद्र पे आते हैं तो उनको लाइन में नहीं लगना पड़ता, वॉलंटियर्स उनकी मदद करते हैं, व्हीलचेयर की व्यवस्था हम लोग रखते हैं, रैंप की व्यवस्था रखते हैं। बट इन सब के बावजूद भी यदि कोई घर से मतदान करना चाहता है तो हम लोग उसके घर तक पहुँचे और हम लोग उनका मतदान कराया है।
सर, अभी हमने बात की थी आचार संहिता की। एक सवाल मेरे मन में है कि कितना पॉलिटिकल प्रेशर आप पर आता है?
नेचुरली चूँकि ये जो इलेक्शन के प्रोसेस में जो मेजर स्टेक होल्डर्स हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, कैंडिडेट्स हैं, इसको मैं प्रेशर नहीं कहूँगा। उनके जो उनकी जो उनकी बिफोर द इलेक्शन जो उनके सुझाव होते हैं, क्योंकि हम लोग लगातार उनसे संवाद करते रहते हैं, लगातार मीटिंग्स होती हैं, स्टेट के स्तर पे भी, ज़िले के स्तर पे भी स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग्स होती हैं। हम लोग जो भी काम करते हैं, जैसे आपने कहा डिफरेंट एक्टिविटीज़ का जिक्र हम लोग बात कर रहे थे, चाहे वोटर्स की इनरोलमेंट की बात हो या ड्राफ्ट रोल के पब्लिकेशन की बात हो, फाइनल रोल के पब्लिकेशन की बात हो, हर स्टेज पे हम लोग उनको ऑन बोर्ड करते हैं, उनसे संपर्क में रहते हैं।
ईवीएम पे बहुत बात होती है, बहुत डिस्कशन होता है, कितना फुल प्रूफ है ईवीएम?
EVM hundred percent full proof.
आप इतनी श्योरिटी से कह रहे हैं?
कह रहा हूँ, it's hundred percent full proof.
तो फिर उस पर इतने सवालिया निशान क्यों सर? बार बार ये कहा जाता है विदेश की कंट्रीज हैं, वहाँ भी जब बैलेट से हो रहा है चुनाव तो हम क्यों ईवीएम से करा रहे हैं?
नहीं, क्यों? अगर हम कुछ अच्छा कर रहे हैं तो they should learn from us, उनको हमसे सीखना चाहिए और करना चाहिए। मतलब हमें ईवीएम में ईवीएम के परिणाम को लेकर के बातें ज़रूर होती हैं या ईवीएम के प्रोसेस को लेकर के पॉलिटिकल पार्टीज़ कहती हैं, बट uh, कोई ऐसा ऑथेंटिक तरीके से कभी इस पर कोई इसकी कमी, आयोग ने तो कई बार कहा भी कि कोई आया और इसको लोग कह ज़रूर देते हैं कि हैक किया जा सकता है, इसको टैम्पर किया जा सकता है, बाहर से इन्फ्लुएंस किया जा सकता है, लेकिन ऐसा करके किसी ने आज तक बताया नहीं। और अभी तक ईवीएम से होने वाले परिणाम को अगर आप एनालाइज करते हैं तो आप देखते हैं कि ऐसा नहीं है कि इसके इससे हर तरह के परिणाम हर प्रकार की पार्टियों के पक्ष और विपक्ष में परिणाम जाते हैं। तो ये कहना कि ईवीएम में कुछ फुल प्रूफ नहीं है, ईवीएम में को टैम्पर करना, इन्फ्लुएंस करना किया जा सकता है, मैं इसको नहीं मानता।
सर, ये आप लगभग दो साल से इस पद पे हैं, ये पहला चुनाव है जो हो रहा है, आप इसको कैसे देखते हैं, कैसे चैलेंज के रूप में ले रहे हैं? How do you face the pressure? किस तरह के चैलेंजेस आपके सामने आए और कुछ ऐसे अनोखे कुछ अगर आपके साथ घटनाक्रम हुआ हो तो मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं।
नहीं नहीं, कोई अनोखा कोई घटनाक्रम नहीं है, चुनाव कोई नई चीज़ नहीं है। हम लोग जब शुरुआती दिनों में ज़िलों में पदस्थ होते हैं तो हम सबने चुनाव एज कलेक्टर कराया हुआ है और वही चीज़ है यहाँ आप पूरे स्टेट पे उसको एक तरह से मैनेज करने वाली बात है। जो एक्चुअल एक्टिविटी होती है, जो एक्शन का जो सीन होता है, वो मतदान केंद्र होता है, ज़िले में का, काम होते हैं। जो हमारे कलेक्टर्स हैं, जो जिला निर्वाचन अधिकारी हैं और उनके साथ जो आर ओज हैं, रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, सारी गतिविधियां वहाँ होती हैं। वो दिन रात मेहनत करते हैं और इसको इस काम को अंजाम देते हैं। जिन जिन एक्टिविटीज़ की और टाइमलाइंस की हम लोगों ने बात की शुरू में, ये सारी गतिविधियां और इनको कोऑर्डिनेट करना, इनको इंटीग्रेट करना, सही तरीके से करने का काम हमारे कलेक्टर्स बखूबी निभाते हैं। वहाँ पे राज्य स्तर से हम लोग उनको फैसिलिटेट करते हैं, उनको गाइड करते हैं और बेसिकली भारत निर्वाचन आयोग और जिला निर्वाचन अधिकारी के बीच में जो कड़ी है उसके रूप में हम काम करते हैं। जो गतिविधियां यहाँ से होनी है, जो उनको मदद देनी है, स्टेट लेवल से जो हेल्प देना है, वो सब हम लोग करते हैं। एंड इसमें ऐसी कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम और वैसी चीज़ नहीं है। हम लोग बिल्कुल तैयार हैं और बड़े आराम से ये चुनाव का काम संपन्न होगा। इसमें किसी प्रकार की लापरवाही नहीं होगी, किसी प्रकार की कोताही भी नहीं होगी, बिल्कुल सफलतापूर्वक होगा, लेकिन इसको लेके कोई तनाव नहीं होगा।
सर, मुझे एक चीज़ और लगती है कि मध्य प्रदेश को हम देखें तो एक पीस लविंग स्टेट है, यहाँ वॉयलेंस की बहुत घटनाएं हम लोगों ने नहीं देखे। पिछले भी कई इलेक्शंस में छुटमुट वॉयलेंस या छुटमुट घटनाओं के अलावा बहुत कुछ ऐसा होता नहीं है, तो शायद इसके लिए भी आप लोग थोड़े से एट ईज होते होंगे।
हाँ, देखिए, जो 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 कानून व्यवस्था की स्थिति है, जो वायलेंस की बात हो रही है, आपकी बात बिल्कुल सही है कि हम MP is a very peace loving state. हमारे यहाँ उस तरह का नहीं है जैसा भारत के अन्य कई राज्यों में दिक्कत होती है चुनाव को लेकर के। ना हमारे यहाँ प्री पोल वायलेंस की हिस्ट्री है, ना पोस्ट पोल वायलेंस की हिस्ट्री है। कुछ पॉकेट्स हैं जिनको हम अपने लिए सेंसिटिव मानते हैं, चैलेंजिंग मानते हैं, जिसमें मैं कहूँ ग्वालियर का जो भिंड चंबल संभाग जो हमारे लिए हमारे लिए थोड़ा चैलेंजिंग होता है, तो वहाँ पे हम लोग उस हिसाब से व्यवस्था रखते हैं।
जी
वहाँ पे सेंट्रल फोर्सेस की तैनाती होती है।
सर, जैसा मैंने कहा था कि आप 93 बैच के आईएएस हैं, कई आप इम्पोर्टेंट पोस्टिंग आपकी रही है। पिछला अगर हम आपका देखें कार्यकाल तो आप जनसंपर्क में थे, आयुक्त थे, वो भी एक चैलेंजिंग है। उस समय भी हमने आपको देखा था कि despite all the challenges you were always, आप हर वक्त इजी गोइंग थे, डाउन टू अर्थ थे, बहुत अगर हम कह सकते हैं तो फ्रेंडली। आपको अगर कोई फ़ोन करता है, अगर आप नहीं उठा पाते हैं तो you call back. जो एक आईएएस की एक इमेज होती है जनरली, उससे थोड़े से अलग है, थोड़ा सा डिफरेंट है, you are easy going है। तो ये कैसे आप रह पाते हैं?
नहीं, इसके लिए मुझे कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना पड़ता, मैं जैसा हूँ वैसा हूँ, जस्ट जैसा हूँ वैसा हूँ।
हाँ। हाँ, क्योंकि जनरली जैसा मैंने कहा ना, आईएएस का मतलब कि they will not, वो आपके कॉल्स नहीं रिसीव करेंगे या नहीं, थोड़े से डिस्टेंस मेंटेन कर, but you have always been friendly.
नहीं, I I don't think कि मैंने आईएएस की ऐसी पर, पर ये जो स्टीरियोटाइप जो आप डिस्क्राइब कर रहे हो वो सही है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
हाँ, हाँ।
हर इंसान अलग होता है, वो एक अलग मुद्दा है, बट जितने अधिकारी हैं जिस पद पे भी हैं वो, वो उतनी एटलीस्ट मध्य प्रदेश, मैंने मैं बाहर के लोगों को उतना नहीं, बट एमपी काडर की मैं बात करूं तो यहाँ सभी अधिकारी काफ़ी एक्सेसिबल हैं, लोगों से मिलते हैं, लोगों की समस्याओं का समाधान करते हैं। बाकी बातचीत करने का तरीका और लहजा किसी का अलग हो सकता है, बट ये कहना कि नहीं वो बिल्कुल दूसरे तरह के हैं, वो, वो उतना उचित मैं उसको सही नहीं मानता।
तो दर्शकों, आज हमने बात की chief electoral officer Madhya Pradesh Anupam Rajan ji से। बहुत सारे इश्यूज पे बातचीत की क्योंकि चुनाव की सरगर्मियां हैं, चुनाव सेवनटीन्थ को है, उससे पहले उन्होंने बहुत सारी जानकारियां और बहुत सारे जो प्रयोग किए गए हैं उस सब के बारे में हमारे साथ बातचीत की। तो इस बार के एपिसोड में बस इतना ही। अगले हफ्ते में एक बार फिर से मुलाकात करेंगे एक नए मेहमान के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें आज्ञा। नमस्कार।
ऐसे ही वीडियोस को लाइक, शेयर, फॉलो और यूट्यूब को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन दबाना ना भूलें और ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारी वेबसाइट Swadesh live dot com पर जरूर जाएं।